Hello guys, welcome to Achieve IAS. My name is Ayush Methi. इस वीडियो में हम बात करेंगे इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट की। सबसे पहले तो ये समझिए कि India और नेपाल ने नेपालगंज में इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट खोला है ताकि क्रॉस बॉर्डर ट्रेड बूस्ट हो सके। नेपाल और India की ये पहला इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट नहीं है, पहले भी खुल चुके हैं, ये तीसरा है। नेपालगंज में खुला है। पिछले कुछ महीनों में आपने देखा भी होगा, न्यूज़ वगैरह में आती रही हैं कि India बांग्लादेश ने भी चेक पो-, इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट बनाए, नेपाल की साइड भी हमने बनाए। क्यों बनाए? ताकि क्रॉस बॉर्डर ट्रेड को बूस्ट हम कर सकें। अब ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी कि ये बॉर्डर चेक पॉइंट्स की मैं अगर बात करूं, देखिए इंटीग्रेटेड चेक पॉइंट एक बॉर्डर चेक पॉइंट होता है और बॉर्डर चेक पॉइंट जो होते हैं वो बॉर्डर मैनेजमेंट का इंटीग्रल पार्ट होते हैं। They are usually managed by officials. अधिकारी जो होते हैं वहाँ पे, जो ऑफिशियल्स होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं वहाँ पे क्रॉस बॉर्डर मूवमेंट को चेक करने में, फैसिलिटेट करने में, इंस्पेक्ट करने में, ताकि कोई अनऑथराइज तरीके से आ ना जाए। अब देखो बहुत बड़ा चैलेंज इसमें होता है क्योंकि तुम्हें एक तो ट्रेड को फैसिलिटेट करना है, यानी वो तेज़ी से बढ़े, रुकावटें ना आए, और उसमें यह भी देखना है कि ये सिक्योर हो, गुड्स जो हैं वो सही हैं कि नहीं है, ऑथोराइज तरीके से आ रहे नहीं आ रहे, कोई हार्मफुल गुड थोड़ी है या जो परमिशन नहीं मिली वो लोग थोड़े आ रहे हैं, तो आपको रोकना भी पड़ेगा। तो दोनों में बैलेंस बनाना बहुत ज़रूरी है और इनके लिए काम आते हैं border check points. Efficient border check point देखो वैसे भी भारत के लिए तो बहुत ज़रूरी है क्योंकि साउथ एशिया जो हमारा है ना वो ऐसे मान सकते हो आप लीस्ट कनेक्टेड रीजन है दुनिया का, one of the least connected. तो India को अपनी नेबरिंग कंट्रीज के साथ वैसे भी अब इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट जितना हो सके उतना ज़्यादा बना के चलना ही पड़ेगा। तो इंटीग्रेटेड चेक पॉइंट पोस्ट समझ में आ गया आपको? इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट एक इंटरनेशनल बॉर्डर होता है, इन, इंटर, इंटर, दो इंटरनेशनल बॉर्डर का एरिया होता है जहाँ पे क्रॉस बॉर्डर ट्रेड और जो लोगों का आना जाना होता है उसको फैसिलिटेट किया जाता है। एक हब बन जाता है पूरा वहाँ पे, एक पूरी वहाँ पे फैसिलिटीज़ होती है। अभी मैं बताऊँगा आपको किस तरीके से यहाँ पे काम होता है। अब प्रीलिम्स के ऑब्जेक्टिव से एक बात यहाँ पे समझो कि land ports authority of India, ये बॉडी रिस्पॉन्सिबल, स्टैट्यूटरी बॉडी है, ये बॉडी रिस्पॉन्सिबल है land port authority of India के अंदर, land port authority of India act के तहत ये बनी हुई है। ये डिपार्टमेंट ऑफ बॉर्डर मैनेजमेंट के अंदर आती है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स में। काम क्या है इसका? वही इंटीग्रेट जो इंटरनेशनल बॉर्डर है वहाँ पे इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट होती हैं हमारी पड़ोसी देशों के साथ, तो वहाँ पे कार्गो और पैसेंजर्स का मूवमेंट अच्छे तरीके से हो।
अब मैं इतनी देर से इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट की बात कर रहा हूँ, तो इंटीग्रेटेड मतलब क्या? इंटीग्रेटेड मतलब यहाँ पे हर तरह की फैसिलिटेड फैसिलिटीज इंटीग्रेटेड हो, export import cargo handling facilities हो, जैसे वेयर हाउसिंग हो गया, रेफ्रिजरेटेड कार्गो फैसिलिटीज़ हो गई, medical plant animal quarantine facilities हो गई, और आपका ड्राइवर्स के लिए पैसेंजर्स के लिए रुकने की व्यवस्था हो गई, सीसीटीवी कैमराज हो गए, सिक्योरिटी सिस्टम हो गए, पावर बैकअप वगैरह का सिस्टम हो गया, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट फैसिलिटीज़ भी हो सकती हैं। तो आईसीपी को मैनेज करने की अथॉरिटी ये है, और आईसीपी के अंदर क्या होता है ये मैंने आपको बता दिया। अच्छा, इसकी मिनिस्ट्री जरूर याद रखना, देखो मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम पढ़ते हैं Significance. देखो क्या होता है यार, आईसीपी का इंपॉर्टेंस केवल सिक्योरिटी के वास्ते नहीं होता, बल्कि हम किसी ना किसी तरीके से ट्रेड को भी बढ़ाना चाहते हैं, रीजनल ट्रेड। और बांग्लादेश India की पर कैपिटा जीडीपी हमने देखा उसको भी क्रॉस कर लिया है बांग्लादेश ने। तो बांग्लादेश वैसे भी टेररिज्म को डायरेक्टली मतलब प्रमोट करता ही नहीं है, टेररिज्म से कोई नाता ही नहीं है बांग्लादेश का, जैसा पाकिस्तान के साथ है। तो बांग्लादेश जैसी कंट्रीज़ के साथ अगर हमको ट्रेड अच्छे से फैसिलिटेट करना है तो इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट की बहुत ज़्यादा आवश्यकता हो जाती है for promoting regional trade. Integrated check post are aimed at, क्या क्या इनके एम होते हैं? Systematic seamless secure cross border movement हो गुड्स का, और एफिशिएंट पैसेंजर फ्लो हो। अच्छा, एक बात मैं आपको बता दूं, नेपाल और India के रिश्ते पिछले कुछ महीनों में थोड़े बैकस्टेज पे ही रहे हैं, लेकिन कुछ अधिकारियों के नेपाल जाने के बाद, और अभी फॉरेन सेक्रेटरी की मीटिंग भी अनाउंस हुई नेपाल में जाने के लिए, नेपाल का रुख थोड़ा बदल गया है। नेपाल ने अपना जो लिप काला पानी लिपुलेख और लिम्पियाधुरा जो वो जो एरियाज थे जहाँ पे खुद का बता दिया था इसने, उस मैप को भी अब सही करके वापस पोस्ट डाली थी वहाँ के प्रधानमंत्री ने। तो अब नेपाल और भारत के रिश्ते भी सुधर रहे हैं, तो इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट का उपयोग अब काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से हाई पोटेंशियल पे पहुंच जाएगा। स्मूथ प्रोसेस होती है यहाँ पे, यूज़ ऑफ फैसिलिटीज़ काफ़ी ऑप्टिमाइज हो जाती है, सिस्टमाइज सपोर्ट फैसिलिटीज़ हो जाती है, ट्रैफिक फ्लो भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव होता है। अच्छा, तीन मेन बॉर्डर रिलेटेड फंक्शन ये पूरे करते हैं इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट पे। तीन फंक्शन तो आपको मतलब ये मिलेंगे ही मिलेंगे। पहले तो कस्टम्स, कस्टम्स तो आपको वैसे मिलेगा, जैसे आप कोई व्हीकल आ रहा है तो उसका कार्गो क्लियर करना है, गुड्स क्लियर करना है, कोई मान लो पैसेंजर्स का कोई पर्सनल आइटम हो, करेंसी का, करेंसी को मॉनिटर करना हो कि भाई फेक करेंसी तो नहीं आ रही है, ठीक है, तो करेंसी, पर्सनल आइटम, गुड्स, इन सब का क्लियरेंस यहाँ पे होता है पूरी तरीके से मॉनिटरिंग मैकेनिज्म और इंस्टॉल्ड इक्विपमेंट्स के साथ में। तो कस्टम्स आपको मिलेगा। दूसरा इमिग्रेशन, पासपोर्ट चेक करना हो, वीज़ा चेक करना हो, पैसेंजर का आइडेंटिफिकेशन करना हो, भैया कौन से देश से आए हैं, इलीगल तो नहीं है, सारी व्यवस्था वहाँ पे आपको यहाँ मिलेंगी ही मिलेंगी। बॉर्डर सिक्योरिटी ये बीएसएफ का काम है, बॉर्डर सिक्योरिटी का काम बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के काम है, और ये सिक्योरिटी को मेंटेन करना, लीगल आर्म्स नहीं आ रहे हैं ना, लीगल वीपन्स तो कहीं से इनडायरेक्टली नहीं आ रहे हैं ना, और ये बीएसएफ मिलके कस्टम्स और इमिग्रेशन को बैक सपोर्ट भी देती है। फिर तो आपस में मिलके ये काम करते हैं। अच्छा एक बात समझो, India नेपाल में जो रिश्ता है, रिश्ता वो बांग्लादेश के साथ भी हमारा, भाई हमारे एथनिक टाइज हैं, लिंग्विस्टिक टाइज हैं, अरे सोशल और फैमिली लिंकेज तक हैं। तो हम अपने बॉर्डर पे बांग्लादेश और नेपाल के साथ जो है वो इतना ज़्यादा स्ट्रिक्ट सिक्योरिटी नहीं कर सकते जितना पाकिस्तान के साथ कर सकते हैं इस समय में। स्ट्रॉन्ग टाइज होने की वजह से होता क्या है कि क्रिमिनल्स के द्वारा भी कई बार ये मिसयूज किया जा सकता है। स्मगलिंग कर रहे हो नारकोटिक्स वगैरह की, या फिर कोई आर्म्स हो, गोल्ड हो, फेक करेंसी हो, या ट्रैफिकिंग वगैरह जो होती है, इन सब की जो रिस्क है वो बढ़ जाता है कहीं ना कहीं ऐसे स्ट्रॉन्ग नेबर्स के साथ। हो सकता है बांग्लादेश और वगैरह इनको प्रमोट ना करे, लेकिन कोई इंटी अभी पाकिस्तान नेपाल के जरिए भेज दे तो, तो इसीलिए यहाँ पे इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट होने ज़रूरी हैं, ताकि हम अपने आसपास के पड़ोसी देशों से कोई खतरा तो नहीं आ रहा है, इस खतरे को भांप सके। एक बात आपको ये भी समझनी पड़ेगी कि देखो पुअर फैसिलिटीज़ अगर होगी ना बॉर्डर पे, तो आपके शिपमेंट में डिले आएगा, कॉस्ट ज़्यादा बढ़ जाएगी, और जब इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट होगा तो आपकी शिपमेंट्स भी अच्छे से होगी, कॉस्ट भी कम होगी और आपके लोगों को भी फ़ायदा होगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं इनके कुछ चैलेंजेस की। चैलेंजेस क्या-क्या ये फेस कर रही है इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट। कदम तो सहारनीय है, लेकिन क्या अब इसमें चेंजेस होने जरूरी है। पहला तो कई तरह के इस इंफ्रास्ट्रक्चर फ्लोज देखे गए यहाँ पे, जैसे आ, कई बार क्या होता है कि जैसे रोड है, सड़क है, तो इतनी ज़्यादा वाइड नहीं है जितनी होनी चाहिए थी, या फिर कार्गो या पैसेंजर टर्मिनल को सेपरेट कर दिया हो, या फिर जो फैसिलिटीज़ हैं वो इनसफिशिएंट है, the facilities are present but they are insufficient. मान लो डेली वॉल्यूम बढ़ता जा रहा हो, या लंबी लाइन लग रही हो पैसेंजर्स की, या कुछ समय तक पैसेंजर्स को रुकना पड़ रहा हो, या मानसून सीजन में मान लो बारिश की वजह से सिस्टम थोड़ा रुक जाता हो, तो इंफ्रास्ट्रक्चर फ्लोज ओल्ड सीजन वाला यहाँ पे कुछ इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट पे नहीं है, खास करके बांग्लादेश बॉर्डर की साइड। ठीक है, Facilities available in passenger terminals are insufficient for the volume of passage it handles daily. वही मैंने जो बताया, फैसिलिटीज़ इतनी सफिशिएंट नहीं है यहाँ पे, they are insufficient, तो उनको बढ़ाना पड़ेगा। Disparity infrastructure across the border. अच्छा एक बात ये समझो, इंफ्रास्ट्रक्चर हर जगह हर इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट पे सेम नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल हमने तो जैसे पेत्रापोले नाम का इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट है पेत्रापोले जगह पे India और बांग्लादेश में, वहाँ पे हमने फैसिलिटी बनाई 2000 ट्रक की रुकने की। अब हमने वहाँ पे फैसिलिटी तो बना दी, लेकिन बांग्लादेश में इतनी वाइड सड़क ही नहीं है, या बांग्लादेश के पास इतना साढ़े चार सौ ट्रक हैंडल, मतलब मान लो नौ दो हज़ार ट्रक हैंडल करने का फैसिलिटी नहीं है, वो साढ़े चार सौ या पाँच सौ ट्रक ही हैंडल कर सकता हो तो भाई हमने तो पार्किंग कर दी, पर बांग्लादेश में ही अगर इतना नहीं हो तो, तो यहाँ पे दिक्कत हो जाती है। तो डिस्पैरिटी है, ऐसा नहीं है कि सामने वाला जो पड़ोसी है उसके भी यहाँ ऐसी ही फैसिलिटीज़ हो, या फिर हमारे इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट पे भी हर इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट पे वैसी की वैसी फैसिलिटीज़ हो। तो एक कॉमन जो है फैसिलिटी होनी ज़रूरी है, और अक्रॉस द बॉर्डर यानी दूसरी कंट्री में भी वो इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छे से रहे। अब बात करते हैं हम स्क्रीनिंग फैसिलिटी की। देखो यार ऐसा है कि बीएसएफ को यहाँ पे चार्ज दे रखा है पूरी बॉर्डर सिक्योरिटी का, और यही देखते हैं कि ट्रक्स में ये पर ट्रक्स जो हैं ये लेजिटिमेट हैं कि नहीं है, मतलब ये सेफ हैं कि नहीं है, इनको परमिशन मिली है कि नहीं है। अब दिक्कत ये कि ट्रक्स तो ठीक है सही है, लेकिन ट्रक का कार्गो का क्या, वो तो मान लो ट्रक की परमिट देख लेंगे, उसने परमिट दिखा दिया, कार्गो को कैसे चेक करेंगे? तो देखो कार्गो के लिए भी ना एक तो ये है कि कई जगह तो बीएसएफ कार्गो को देखती नहीं है, वो देखती है ट्रक है परमिट है तो छोड़ देती है। और मान लो किसी, एक तो ये लूप होल है, दूसरा मान लो किसी जगह स्ट्रिक्ट फैसिलिटी है, वहाँ पे मान लो गुड्स को भी कार्गो को भी चेक किया जाता है, तो इसके लिए फिर बैगेज स्कैनिंग मशीन होती है, स्कैनर्स होते हैं जो ऊपर से चेक नहीं कर लेते हैं बैग में अंदर क्या हो सकता है, फिर टू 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 बज जाता है। तो अब ये देखा गया है कि ये मशीन्स भी हर इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट पे नहीं है, और इसकी वजह से क्रिमिनल्स फ़ायदा कर लेते हैं नारकोटिक्स और गोल्ड में स्मगल करने में। और जब मशीन्स आपकी कई बार देखा गया कि इनएफिशिएंट मशीन है मगर चल नहीं रही है वो स्कैनिंग वाली, तो जो लीगल पैसेंजर होते हैं उनको ज़्यादा टाइम लग रहा है। तो यहाँ पे आप समझो इस चीज़ को कि इस वजह से कितनी दिक्कत लीगल पैसेंजर्स को फेस करनी पड़ती है और इलीगल पैसेंजर आते जाते चले जाते हैं।
अगला चैलेंज है आइडेंटिटी वेरिफिकेशन का। देखो ऐसा है कि यार कई बार वहाँ पे लोगों ने बताया है कि इलीगल माइग्रेंट आते हैं वहाँ पे और वहीं पे ही जो है आसपास काम करने लग जाते हैं और फिर ट्रक जो है वो जब एंटर होते हैं इलीगल तो उनको फिर परमिट भी अलाउ कर देते हैं। और मतलब वहाँ पे देखा गया है कि जो अपने सिक्योरिटी पर्सनल है वो खुद भी इस चीज़ के लिए ट्रेंड नहीं है। जैसे जो पर्सनल है बीएसएफ के, वो ये नहीं जानते कि डॉक्यूमेंट्स को किस तरीके से वेरीफाई करना है, या फिर हो सकता है उनके पास पूरी तरह इक्विपमेंट नहीं हो। तो आइडेंटिटी वेरिफिकेशन में कहीं ना कहीं दिक्कतें तो आती ही हैं। अब no common record for people entering और exiting via land border check point. अब देखो कॉमन रिकॉर्ड नहीं है, जो लोग आ रहे हैं जा रहे हैं उनके लिए कॉमन डाटाबेस नहीं है, तो ना इससे दिक्कत हो जाती है। क्योंकि क्या है देखो ऐसा है कि अगर डाटाबेस बना रहेगा ना तो इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट जितनी भी होंगी हमारे देश में उनमें दिक्कतें नहीं आएंगी और आराम से लेजिटिमेट पैसेंजर्स का फ्लो रहेगा, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगी और इससे हमारा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस भी बढ़ेगा, ट्रैकिंग भी अच्छे से पड़ेगी। तो एक सेंट्रल डाटाबेस बनाना जरूरी है, ये टॉप मोस्ट प्रायोरिटी अब सेंट्रल गवर्नमेंट की हमारी होनी चाहिए। दूसरा चैलेंज है यहाँ पे इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का। भैया ऐसा है कि डाटाबेस जब तुम बना रहे हो, टेक्नोलॉजी का यूज जब तुम कर रहे हो, नेट भी तो अच्छा होना चाहिए। बॉर्डर एरिया में नेट अच्छा आता है क्या हर जगह? आप सबको पता है कि हर जगह डिजिटल कनेक्टिविटी बेहतर नहीं है। तो हम ज़रूरी है कि पेपर लेस ट्रेड के लिए ऐसी व्यवस्था लाएं ताकि हम डिजिटल कनेक्टिविटी भी प्रोवाइड कराएं, हाई स्पीड कनेक्टिविटी हो और उससे पेपरलेस ट्रेड आराम से हो सके। सिंगल विंडो सिस्टम में जो परफॉर्मेंस है वो अच्छे से हो सके। अब ये तो मैंने चैलेंजेस बता दिए, Way Forward बताता हूँ आपको। वही Way Forward कुछ नहीं है, सिंपल है कि use of technology for scanning monitoring purposes, installation of cargo scanners और सपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करो, टेक्नोलॉजी का यूज़ ऑप्टिमाइज, अच्छे से ऑप्टिमल यूज़ करो, डिजिटल कनेक्टिविटी बढ़ाओ और बजट डालो यार, पैसा डालो इनकी मेंटेनेंस पे। ऐसा नहीं है एक बार इक्विपमेंट दे दिया फिर ख़राब हो गया, पता ही नहीं चल रहा है। तो ज़रूरी है स्मार्ट कार्ड्स का इशू करो। अभी अभी यहाँ किया था, अभी बांग्लादेश की साइड India ने पेपरलेस परमिट, इलेक्ट्रॉनिक परमिट्स जारी किए थे, तो ड्राइवर्स के लिए स्मार्ट कार्ड जारी जारी करो। अच्छा, इमिग्रेशन अच्छे तरीके से हो, स्ट्रीमलिंग, अच्छा मतलब इमिग्रेशन ऐसा हो कि बिल्कुल सेंट्रल डाटाबेस से जुड़ा हुआ हो, स्ट्रीमलाइन कर दो डाटाबेस के साथ ताकि इलीगल ना आए लोग और जो वास्तव में लीगल हैं वो ढंग से आ सके, जिनको वास्तव में अलाउ किया गया है वो ढंग से आ सके, उनको परेशानी ना हो। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज है कि तुम्हें फैसिलिटेट भी करना है और रेस्ट्रिक्ट भी करना है। तो एक ये सिंगल एजेंसी के अंदर होना चाहिए, एक तो सिंगल डाटाबेस और वो डाटाबेस का पूरा मैनेज करने वाली सिंगल एजेंसी, ताकि डुअलिटी ना हो यहाँ पे काम पे। स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ तो कोऑपरेशन आपको बढ़ाना ही पड़ेगा ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव इंप्रूव हो, जैसे रोड हो, लैंड एक्विजिशन हो। भाई नॉर्थ ईस्ट एरियाज़ की अगर मैं बात करूँ ना, तो नॉर्थ ईस्ट एरिया में ज़मीन लेना, वहाँ पे लैंड एक्विजिशन करना, रोड बनाना थोड़ा आसान नहीं है। तो ऐसे एरिया में आपको स्टेट गवर्नमेंट्स को अब भरोसा दिलाना पड़ेगा। सेंटर स्टेट्स के बीच में जिस तरीके से वाइड चल रहा है अभी, तो उसको कम करना पड़ेगा। तो सेंटर को भी आगे आना पड़ेगा यहाँ पे कि स्टेट गवर्नमेंट्स का ट्रस्ट बढ़ाए, ठीक है। और डायलॉग बनाना पड़ेगा यहाँ पे स्टेट अथॉरिटीज़ के साथ, यूनियन गवर्नमेंट को मिलके स्टेट्स के कंसर्न को एड्रेस करना पड़ेगा, कोऑपरेशन बढ़ाना पड़ेगा। इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट में मल्टीपल एजेंसीज होती है, तो एक फ्रेमवर्क ऐसा बनाना पड़ेगा कि ये यहाँ पे सारी एजेंसीज में इंटरेक्शन हो, इससे स्मूथ फंक्शनिंग होगी इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट की। कंक्लूजन क्या है आपके UPSC के लिए, क्या लिख सकते हैं आप कि जो गवर्नमेंट है उसको एग्जिस्टिंग जो ICPs खुली हैं उनका जो गलतियां, जो फ्लो, जो लूप होल्स आए हैं उनको इम्प्रूव करो। किसमें, जो अब डेवलप करने वाले हो उनमें वो गलतियां नहीं होनी चाहिए, और जो अभी हैं उनमें तो करोगे। So efficient integrated check post जरूरी है India के ट्रेड और कनेक्टिविटी के लिए अपनी नेबरिंग कंट्रीज के साथ। I hope आपको ये समझ में आया होगा। पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएगी। मेन शॉर्ट्स हम डालते रहते हैं Telegram चैनल पे। धन्यवाद, गुड बाय, गुड बाय।